हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करना। उसी के साथ साथ अगर आप चाहो तो FREE STOCK MARKET CLASSES इस दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन को हिट करके यहाँ पे भी ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। सो इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो दोनों अलग-अलग चैनल है एंड दोनों चैनल को अगर आप चाहो तो सब्सक्राइब करके रख सकते हो। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड आप सभी लोगों को पता है आज के दिन का सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई इवेंट था तो हम लोगों को पता है यहाँ पे RBI की मॉनेटरी पॉलिसी जो तीन दिन से हम लोगों को देखने को मिलता है, दो दिन से रहता है, उसका आउटकम हम लोगों को तीसरे दिन देखने को मिलता है। तो आज सुबह दस बजे आप लोगों ने जरूर देखा होगा, बहुत सारे न्यूज़ चैनल ने सारी बातों को कवर ऑलरेडी यहाँ पे किया है। बट आप सभी लोगों को पता है कि इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले उसी MPC की बैठक से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातें एंड ऐसा कौन सा फैसला है जिसके चलते, ऐसा कौन सा एक फैसला है जिसके चलते मतलब बाजार में हम लोग को अच्छा खासा रिस्पांस यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिला है। सो सारी चीज़ें बहुत ही आसान भाषा में मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश यहाँ पे करने वाला हूँ। SHAKTIKANTA DAS जी ने यहाँ पे क्या बातें बताई है, आगे जाके क्या हो सकता है, तो इससे रिलेटेड ए टू जेड सारी बातें हम लोग को पता चल जाएगी। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें न्यूज़ के ऊपर आने से पहले आप देख सकते हो निफ्टी फिफ्टी या फिर सेंसेक्स आज के दिन हम कह सकते हैं एक पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिली है। ये एक बहुत ही अच्छा संकेत है बाजार के लिए। सबसे पहले आप लोगों को पता है कि बजट, बजट में भी ऐसा ही देखने को मिला था कि बजट के पहले के दिन तेजी देखने को मिली थी, ड्यूरिंग बजट भी तेजी देखने को मिली एंड बजट के नेक्स्ट दिन के बाद भी तेजी देखने को मिली थी। देन उसके बाद अगर कोई बड़ा इवेंट फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है तो वो था MPC की बैठक, मॉनेटरी पॉलिसी। दुनिया भर के सेंट्रल बैंक की बात करें तो वहाँ पे हम लोग को रेट चेंज से रिलेटेड कोई ना कोई अपडेट देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड रेट चेंज होना आप लोगों को पता है कि फर्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे चीज़ों को देखें, बुकिश नॉलेज की भी बात करें, प्राइमा फेसी एविडेंस की बात करें तो वो इक्विटी मार्केट के लिए अच्छी बात नहीं होती है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो आज जो भी फैसला लिया गया है बाजार को तो एटलीस्ट पसंद आया है एंड इसीलिए हम लोग को यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी में सेंसेक्स में तेजी देखने को मिली है। जैसे ही यहाँ पे MPC की बैठक स्टार्ट हुई उसके पहले अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला था, प्रेशर देखने को मिला था एंड उसके बाद जैसे ही सारी चीज़ें क्लियर हो गई तो बाजार ने तेजी बरकरार भी रखी। सो हम लोग कह सकते हैं कि बाजार को MPC की बैठक में जो भी फैसले यहाँ पे आज के दिन लिए गए हैं वो तो उससे कोई भी बाजार को यहाँ पे कंप्लेंट तो नहीं है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आ जाते हैं कि MPC की बैठक में कौन से इंपॉर्टेंट फैसले यहाँ पे लिए जा चुके हैं एंड आगे जाके क्या-क्या चीज़ें हम लोगों ने किसके ऊपर फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। अगेन कह रहा हूँ आसान भाषा में। तो चलिए सबसे पहले अगर मैं बात करूं दोस्तों, कौन सा वो एक खबर है जिसके चलते पूरे बाजार में हम लोग को धमाका होते हुए देखने को मिला, क्योंकि ये बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक होता है, थोड़ा बहुत भी इधर उधर कुछ हुआ तो बाजार बहुत ही नेगेटिव रिएक्ट भी यहाँ पे कर सकता है। सो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो वो फैसला है अनचेंज, मतलब कोई भी बदलाव यहाँ पे RBI ने नहीं किया है। रेपो रेट की बात करें तो आप सभी लोगों को पता है कि रेपो रेट यहाँ पे चार परसेंट पे हम लोगों को चलते हुए देखने को मिलता है अनचेंज। एंड वैसे तो एक्सपेक्टेशन था कि रेपो रेट में तो कोई बदलाव नहीं होगा। सबसे हाईली ज़्यादा प्रोजेक्शंस चल रही थी कि रिवर्स रेपो रेट में बदलाव होगा जो कि 3.35 परसेंट का है, इसमें भी कोई भी बदलाव किया गया नहीं है। So repo rate, reverse repo rate सब कुछ हम लोग को अनचेंज देखने को मिल रहा है। एंड उसी के साथ साथ जो RBI अकोमोडेटिव स्टैंड जो लेता है वो भी उन्होंने यहाँ पे जितना ज़रूरत पड़ेगा वो कंटिन्यू रखेंगे, मतलब ये भी चीज़ उन्होंने यहाँ पे अनचेंज रखी है, इसको भी उन्होंने कंटिन्यू रखा है। सो जो पहले हुआ करता था वही चीज़ें इस भी MPC की बैठक में जो मेन चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती है, रेट बदलेगा नहीं बदलेगा, तो यहाँ पे कोई भी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे अभी तक तो यहाँ पे मिली नहीं है। एंड ये शायद से बाजार को ये एक पॉइंट अच्छा लगा होगा, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि रेट बदलना इक्विटी मार्केट के लिए यहाँ पे अच्छी बात यहाँ पे नहीं होती है, बट ये भी बात आप पहले ही दिमाग में इंस्टॉल करके रख लेना कि ये लाइफ टाइम नहीं होता है, कभी ना कभी फ्यूचर में आने वाली MPC की बैठक में हम लोग को रेट चेंज होते हुए देखने को मिलने वाले हैं। एंड फ्यूचर में भी मल्टीपल टाइम्स में भी रेट चेंज होते हुए देखने को मिलने वाले हैं। तो इसके चलते कभी बाजार खत्म नहीं हो जाता, बट यस तभी एक छोटा सा हम लोग को नेगेटिव रिएक्शन देखने को वहाँ पे मिल सकता है। बट आज के अभी के दिन की बात करें तो कोई भी रेट्स में हम लोग को बदलाव देखने को नहीं मिला, ये बाजार को सबसे पसंदीदा बात यहाँ पे देखने को मिली है। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, SHAKTIKANTA DAS जी ने और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें कही है, जैसे कि जो सपोर्ट पॉलिसी है रिकवरी के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो उसको भी उन्होंने कंटिन्यू यहाँ पे रखा हुआ है, तो ये भी एक अच्छी बात हम लोग को देखने को मिल रही है। एंड प्लस जो दोस्तों जो रेट चेंज से रिलेटेड जो भी फैसला होता है वो कोई एक फैसला नहीं लेता है, यहाँ पे मेंबर्स होते हैं, हम सभी लोगों को यहाँ पे पता है। एंड छः में से अगर मैं बात करूँ तो पाँच मेंबर्स ने रेट में बदलाव अभी नहीं करना चाहिए, ये फैसला उन्होंने यहाँ पे लिया है। तो मेजॉरिटी बहुत ही अच्छी खासी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी, मतलब देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो दोस्तों जैसे कि मैंने यहाँ पे कहा कि छः में से पाँच मेंबर्स ने यहाँ पे कहा है कि रेट चेंज नहीं होनी चाहिए। मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता देना कि फेडरल रिजर्व एफओएमसी की जो बैठक होती है ना, ये तो हमारी MPC की थी। सो एफओएमसी फेडरल रिजर्व की जो बैठक रहती है उसमें कितने मेंबर्स होते हैं, जरूर कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना। मैंने बहुत बार आप लोगों के सामने वो चीज़ें रखी है। एंड अगर आपको नहीं भी पता है गूगल करके देख लेना, विद इन टेन सेकेंड आप लोगों को सवाल का जवाब मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों आ जाते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं सबसे कीमती पॉइंट के ऊपर, मतलब रेट चेंज के बाद अगर कोई दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है तो दोस्तों वो होता है कि यहाँ पे RBI आगे क्या सोच रहा है, इंडिया की भविष्य की बात करें, इकोनॉमी की बात करें, राइट, ग्रोथ की बात करें, महँगाई की बात करें, तो उसका देखिए फोरकास्ट लिखा है। फोरकास्ट मतलब आगे जो होगा उसका प्रोजेक्शन क्या है, उनके पास बहुत सारा डेटा रहता है, उसके हिसाब से वो एक अनुमान लगाते हैं।
सो, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ ग्रोथ मतलब आप बोल सकते हो दोस्तों GDP की ही बात चल रही है, ऐसा भी आप पकड़ लेना। एंड INFLATION मतलब महंगाई दर, आप ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हो। तो बहुत ही सिंपल है दोस्तों, देखिए RBI का काम यही होता है कि यहाँ पे ग्रोथ क्या चलेगी उससे रिलेटेड बातें देखना एंड महंगाई को यहाँ पे बिल्कुल बैलेंस रखना। महंगाई एक ऐसी चीज़ है दोस्तों जो बहुत भी बढ़नी नहीं चाहिए एंड बहुत कम भी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल बीच में रहनी चाहिए तो ही जाके उसका इंपॉर्टेंस यहाँ पे रहता है एंड यही RBI का काम फिलहाल रहता है। तो चलिए दोस्तों एक एक पॉइंट को यहाँ पे कवर कर लेते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे MPC की बैठक में प्रोजेक्शन दिया है, अनुमान लगाया है कि ये जो फाइनेंशियल ईयर 23, अभी फाइनेंशियल ईयर ये मैं जो लोग बिल्कुल नए उनको मैं बताना चाहूँगा फाइनेंशियल ईयर कब से स्टार्ट होता है दोस्तों, अप्रैल से लेके मार्च तक ये होता है एक फाइनेंशियल ईयर। अभी फाइनेंशियल ईयर 23 की बात हो रही है, मतलब फर्स्ट अप्रैल 2022 जो अभी चल रहा है, अभी तक ये डेट आई नहीं है, बट फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेके 31 मार्च 2023 इसको बोलते हैं फाइनेंशियल ईयर, राइट। कैलेंडर मत पकड़ लेना कि फर्स्ट जनवरी से लेके दिसंबर, नहीं, इसको बोलते हैं फाइनेंशियल ईयर अप्रैल से लेके यहाँ पे मार्च तक, राइट। बेसिक चीज़ें, बट जो लोग बिल्कुल नए उनको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। सो दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें फाइनेंशियल ईयर 23, ये जो फर्स्ट अप्रैल 22 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 23 तक अगर हम लोग GDP के अनुमान की बात करें, ग्रोथ की बात करें, तो 7.8% तक का अनुमान यहाँ पे RBI ने फिलहाल तो MPC की बैठक में हम लोग को ये चीज़ें प्रोजेक्ट करते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। एंड इसमें भी क्या-क्या कैसे कैसे पाथ रहेंगे वो भी उन्होंने यहाँ पे बताए हैं। मतलब क्वार्टर वन देखने को मिल जाता है। क्वार्टर वन में क्या आता है आप सभी लोगों को पता है, अप्रैल मई जून देखने को मिलेगा। क्वार्टर टू में जुलाई अगस्त सितंबर देखने को मिलेगा, फिर अक्टूबर नवंबर दिसंबर एंड लास्ट क्वार्टर अब अगेन आप लोगों को पता है जनवरी फरवरी मार्च देखने को यहाँ पे मिल जाता है, जिसको क्यू फोर बोलते हैं। अभी हम लोग अगर बात करें तो पिछले फाइनेंशियल ईयर के क्यू फोर में है, ठीक है। सो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो क्वार्टर वन यहाँ पे अप्रैल मई जून की बात करें तो 17.2% का ग्रोथ का अनुमान है। अभी इतना ज़्यादा क्यों? क्योंकि नो डाउट पिछले टाइम का जो बेस था वो बहुत ही लो है, इसीलिए ज़्यादा है। नेक्स्ट क्वार्टर टू की बात करें यहाँ पे तो 7% तक परफॉर्मेंस यहाँ पे सुधरते हुए देखने को मिल सकता है। देन क्यू थ्री में 4.3 एंड देन 4.5। सो धीमे धीमे नो डाउट यहाँ पे अर्लियर जो क्वार्टर्स है वहाँ पे आपको ज़्यादा क्यों परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है, क्योंकि लास्ट वक्त का बेस लो था, तो इसीलिए जब बेस लो रहता है तो आपके आगे के प्रोजेक्शंस अच्छे देखने को मिल जाते हैं। बट जैसे आगे आगे बढ़ेंगे हम लोग को नॉर्मल रेंज देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ग्रोथ की बात करें तो यहाँ पे ठीक ठाक ग्रोथ की बात हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। हाँ, एक पॉइंट पक्का है दोस्तों जहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि ये वाला जो है 7%, ये पहले अनुमान लगाया गया था कि 7.8% तक ग्रोथ यहाँ पे हो सकती है, तो ये ग्रोथ हम लोग को कम देखने को यहाँ पे मिल रही है, जो कि एक नेगेटिव पॉइंट RBI के MPC की बैठक में हम लोग को देखने को मिला है। ग्रोथ में अनुमान में कम बताना भी हम लोग कह सकते हैं एक खराब बात है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो ठीक है दोस्तों, ये नंबर्स की बात है, ये नंबर चेंज हो सकते हैं क्योंकि अनसर्टेनिटी बहुत होती है बाजार में। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो महंगाई, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, क्योंकि अभी के हिसाब से अगर मैं बात करूं दुनिया की बहुत बड़ी-बड़ी कंट्रीज जो हमेशा ग्रोथ को ही पकड़कर चलती है, उनको भी INFLATION का झटका देख लगते हुए देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों अगले साल की बात करें फाइनेंशियल ईयर 23 मतलब फर्स्ट अप्रैल 22 से लेके 31 मार्च 23 तक की अगर मैं बात करूं, साढ़े चार परसेंट के आसपास प्रोजेक्शन किया जा रहा है कि हमारा INFLATION इतना हो सकता है। बहुत ही मतलब हम कह सकते हैं कि अगर डिफिकल्ट एक चीज उन्होंने यहाँ पे बोली है, ये बहुत ही टफ प्रोजेक्शन है। 4.5 बुरा है कि अच्छा है? बहुत अच्छा है। अगर ये इतना आ जाता है तो अभी के INFLATION पता है कितना है? 5% से ज़्यादा है। एग्जैक्ट नहीं बोल रहा हूँ, फाइव परसेंट, फाइव पॉइंट थ्री देखने को मिल सकता है, उससे भी ऊपर नीचे 5.5, 5.7 तक जाते हुए देखने को मिल रहा है। खुद ही उन्होंने प्रोजेक्शंस बताया ये करके। सो 4.5 मतलब हम लोग कह सकते हैं कि महंगाई कंट्रोल होने की बात वो यहाँ पे कर रहे हैं, कौन से, ये आने वाले साल में, राइट। सो इसमें भी उन्होंने अलग-अलग अनुमान सामने यहाँ पे रखे हैं। मतलब यहाँ पे अगेन देख रहे हो quarter one, quarter two, quarter three, quarter four की बातें वो कर रहे हैं। सो अप्रैल मई जून की बात करें तो 4.9% की महंगाई देखने को मिलेगी। देन उसके नेक्स्ट जो क्वार्टर रहेगा वहाँ पे 5% देखने को मिलेगा। देन दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये यहाँ पे उन्होंने कही है कि अगला जो साल रहेगा अक्टूबर अभी यहाँ पे आएगा ना, अक्टूबर ऑनवर्ड्स या फिर सितंबर खत्म होने के बाद अक्टूबर ऑनवर्ड्स बात करें, आपको महंगाई कंट्रोल होते हुए देखने को मिलेगी। ये SHAKTIKANTA DAS जी ने यहाँ पे MPC के बैठक में बोला है। एंड इसलिए आप देख सकते हैं उसके बाद महंगाई हम लोग को 4% तक आते हुए देखने को मिलेगी एंड देन 4.2% तक। तो ओवरऑल इसका परफॉर्मेंस देखोगे एवरेज की भी अगर हम लोग बात करें नॉर्मली तो 4.5% तक महंगाई यहाँ पे आ सकती है, मतलब महंगाई कंट्रोल हो जाएगी या आने वाले फाइनेंशियल ईयर में। ये एक बहुत बड़ा अनुमान यहाँ पे MPC के बैठक में लगाए यहाँ पे जा चुका है। उसी के साथ साथ अभी के महंगाई की भी उन्होंने यहाँ पे बात की, मतलब ये जो पूरा साल खत्म हो जाएगा, अभी तक खत्म नहीं हुआ है, थर्टी फर्स्ट मार्च 22 पे खत्म हो जाएगा। मैं पिछले फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहा हूँ जिसमें हम लोग अभी जी रहे हैं, तो वो 5.3 का अनुमान है। एंड ये जो आखिरी ये जो यहाँ पे चल रहा है कौन सा क्वार्टर फोर पिछले इसका 22 की अगर हम लोग बात करें, अप्रैल, अ, अ, अप्रैल नहीं उसके पहले को जनवरी, फेब एंड मार्च की बात करें जिसमें हम लोग फेब में है, अगला नेक्स्ट मार्च भी बाकी है। सो वहाँ पे जो उन्होंने महंगाई का अनुमान लगाया है वो तो 5.7 रखा है। सो आप लोग देख सकते हैं हम लोग 5.7 इतने ज़बरदस्त क्वार्टर में यहाँ पे जी रहे हैं जहाँ पे महंगाई दर इतना सबसे ज़्यादा हाईएस्ट लेवल पे देखने को मिल रहा है। इसके बाद के जितने भी प्रोजेक्शन है उन्होंने लोअर लेवल पे बताए हैं। सो दोस्तों हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे RBI ने ये जो 4.5 बताया है बहुत बड़ा चैलेंज है, देख लेते हैं इसको ये अचीव कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। प्लस यहाँ पे RBI ने कुछ और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए। सबसे वर्स्ट पॉइंट उन्होंने बताया कि RBI के सामने जो चैलेंज है एंड वो है क्रूड ऑयल का लगातार महंगा होना। यस, आप सभी लोगों को पता है जिस तरीके से क्रूड ऑयल महंगा हो रहा है वो एक सबसे बड़ा सरदर्द RBI के सामने यहाँ पे आ चुका है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ग्लोबल मार्केट में भी क्या चल रहा है, जो अनसर्टेनिटी देखने को मिल रही है उसके ऊपर भी यहाँ पे RBI अच्छा खासा फोकस बनाकर यहाँ पे बैठा हुआ है। RBI ने ये भी माना है कि इकोनॉमी में जो रिकवरी का जो स्पीड हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे कम ही स्पीड हम लोग को देखने को मिल रहा है, जो कि एक बुरी बात है। सो इस सारी बातों को अगर हम लोग देखें तो RBI ने सारी चीज़ें ट्रांसपेरेंटली यहाँ पे बता दी है, राइट। एंड सब कुछ अगर हम लोग देखा जाए तो यहाँ पे कोई खराब वाली बात नहीं थी, सिर्फ हाँ चलो दो पॉइंट्स अगर आपको पकड़ने हैं तो आप बोल सकते हो तो क्यू टू की GDP की बात करें, ग्रोथ की बात करें, 7.8% पहले अनुमान था, जो अभी 7% उन्होंने यहाँ पे कर दिया है। एंड ये जो प्रोजेक्शन है INFLATION का 4.5, ये एक्चुअल में बहुत अच्छी बात है, बट क्या ये अचीवेबल है, ये थोड़ा सा बहुत डिफिकल्ट यहाँ पे लग रहा है। बट फिलहाल यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि रेट में कोई बदलाव नहीं किया है, मतलब RBI मानता है कि अभी भी INFLATION इतना ज़्यादा खराब नहीं हुआ है जितना कि वो एक्सपेक्ट यहाँ पे कर रहे थे, एंड इसीलिए वो फिलहाल ग्रोथ के ऊपर, GDP के ऊपर ज़्यादा फोकस यहाँ पे दे रहे हैं। सो दोस्तों ये सारी चीज़ें हम लोग को आज के दिन यहाँ पे देखने को मिली थी एंड इसी के चलते आप देख सकते हो बाजार एक्सपेक्ट कर रहा था कि रिवर्स रेपो रेट में तो कोई ना कोई बदलाव यहाँ पे होगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मतलब हम लोग कह सकते हैं कि अभी भी बोरोविंग्स, लोन सब कुछ आपको सस्ते दाम में ही मिल रहे हैं, राइट। तो इसके चलते हम लोग कह सकते हैं बहुत ही सब पैसा सस्ते दाम में मिल रहा है, तो आप लोग फटाफट उठाकर यहाँ पे बिजनेसेस कर सकते हो, यहाँ पे ग्रोथ के लिए आगे यहाँ पे बढ़ सकते हो। बाद में जैसे ये बढ़ना शुरू हो जाएगा थोड़ी बहुत दिक्कतें होना शुरू यहाँ पे हो सकती है। सो, बाजार की अगर मैं बात करूँ, बाजार को तो ये फैसला अच्छा लगा है, वरना बाजार में तो हम लोग को गिरावट देखने को मिल सकती थी, वो तो देखने को यहाँ पे नहीं मिली है। सो, आशा करता हूँ थोड़ा बहुत आसान भाषा में आप लोगों को समझ में आया होगा कि यहाँ पे ग्रोथ, GDP की बातें उन्होंने यहाँ पे बताई हुई है एंड INFLATION, महंगाई क्या-क्या हो सकती है वो भी बातें मैंने आपके सामने यहाँ पे रखी है। सो, आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। सो, जो एक फैसला था वो यही फैसला था कि कोई भी चेंज ना करना, जो कि हम लोग कह सकते हैं एक सरप्राइजिंग फैक्टर था, क्योंकि मैं बार-बार रिपीट कर रहा हूँ कि रिवर्स रेपो रेट में कुछ ना कुछ तब्दीली होगी, ये एक्सपेक्टेशन था, बट वो भी कुछ हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिला है। सो, चलिए इसके चलते बाजार में आज के दिन तो वेलकम होते हुए देखने को मिल चुका है। सो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।